Hey guys, welcome back to my YouTube channel. और दोस्तों आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपसे बात करने वाला हूँ patanjali की तीन ऐसी पावरफुल गोली के बारे में जो ताकत बढ़ाने में काफी मदद करती है। जी हाँ दोस्तों, वजन बढ़ाने में मदद करती है, मर्दाना कमजोरी में मदद करती है, इसके अलावा बुजुर्गों के लिए भी फायदेमंद होती है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारे पास तीन तरह की कैप्सूल है। आज के इस वीडियो में यहाँ पर हम इसी के बारे में बात करेंगे कि अगर आपको वजन बढ़ाना है तो कौन सी कैप्सूल लेनी चाहिए, मर्दाना कमजोरी के लिए कौन सी लेनी चाहिए, और अगर आप बुजुर्ग हैं और अपने शरीर को फिट रखना चाहते हैं तब आपको कौन सी गोली लेनी चाहिए। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम उसी के बारे में बात करेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार लाइक कर दीजिए, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारे पास जो पहली कैप्सूल है वो है patanjali की ये ashwagandha capsule. तो ashwagandha को आयुर्वेद में उस्ताद जड़ी बूटी के नाम से जाना जाता है, आप सभी को पता है। तो यहाँ पर जो दूसरी कैप्सूल है वो है ये Shilajit. तो patanjali की जो Shilajit है उसे किंग हर्ब के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा यहाँ पर जो तीसरी कैप्सूल है वो है ये patanjali की Ashwashila capsule. तो Ashwashila capsule में ashwagandha भी है और Shilajit भी मौजूद है। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि ashwagandha का सेवन कब करना चाहिए, Shilajit का सेवन कब करना चाहिए और साथ में आपको Ashwashila का सेवन कब करना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों ashwagandha के बारे में। तो देखिए यहाँ पर मेंशन है कि ये थकान एवं सामान्य दुर्बलता के लिए उपयोगी है, लेकिन ashwagandha के काफी जबरदस्त फायदे होते हैं क्योंकि ये वजन बढ़ाने में मदद करती है, कमजोरी को दूर करती है, थकान को भी ये दूर करती है और मांसपेशियों को मजबूत भी बनाती है। यानी कि अगर आप यंग हैं, वजन बढ़ाना चाहते हैं, तब आपको ये ashwagandha capsule लेनी चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं Shilajit का सेवन कब करना चाहिए। तो देखिए Shilajit में जो है वो 75 तरह के मिनरल्स होते हैं। तो Shilajit में यहाँ पर मेंशन है कि ये सामान्य दुर्बलता एवं मूत्र विकार के लिए उपयोगी होती है, लेकिन इसके अलावा Shilajit जो है वो सामान्य कमजोरी दूर करती है, शारीरिक कमजोरी या फिर मर्दाना कमजोरी है तो उसमें ये फायदेमंद होती है, मूत्र विकार में भी ये फायदेमंद होती है। तो ये न केवल वजन बढ़ाकर सिर्फ फिट रहने के लिए आप Shilajit ले सकते हैं। तो जिनको वजन नहीं बढ़ाना लेकिन फिट रहना है, मर्दाना कमजोरी दूर करनी है, तो वो लोग ये Shilajit ले सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि Ashwashila किसको लेनी चाहिए। तो जैसे कि मैंने आपको बोला कि Ashwashila जो है वो देखिए यहाँ पर इसके इंडिकेशन दिया गया है कि थकान, तनाव एवं सामान्य दुर्बलता के लिए उपयोगी। तो Ashwashila में ashwagandha भी है, Shilajit भी है, दोनों जड़ी बूटियां डाली गई हैं। तो ये जो Ashwashila है वो लोग ले सकते हैं जिनकी शादी भी हो चुकी है या फिर उनकी जो एज है वो 45 प्लस है, तो वो लोग Ashwashila ले सकते हैं। Ashwashila बुजुर्गों के लिए होती है ताकि उनको सामान्य थकान ना लगे, कमजोरी ना लगे, तब उसका वो सेवन कर सकते हैं। अब आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं कि आपको ashwagandha लेना है, Shilajit लेना है या फिर Ashwashila लेना चाहिए।